एक जंगल के करीब एक झोंपड़ी थी जिसमें एक बुढ़िया रहा करती थी। वो बुढ़िया कभी कभी बहुत बीमार रहा करती थी। वो अपने बेटों को याद करती तो सबसे बड़ा बेटा आके उसको गुस्सा करता।
ओ, क्यों बुलाती हो मुझे बार बार मैं काम करता हूँ मैं फारिग नहीं हूँ इस छोटे की तरह।
<coughs> मेरे बेटे, सबसे अच्छा बेटा है मेरा। देख, ये बड़े भाई को देख रहा है ना तू। बस तू फ़िक्र नहीं कर, मैं अपना वो जो खेत है ना, तेरे नाम ही करके जाऊँगी।
एक दिन वो बुढ़िया और उसका बेटा दोनों बड़े बेटे को एक बात करते हुए सुनते हैं।
हेलो हाँ वो हमारा जो खेत है ना वो मैंने कहा था ना बेचना है तो उसकी कीमत बता दो मैं वो बेच रहा हूँ। हम्म अच्छा अच्छा मैं आ रहा हूँ।
देख मेरे बेटे, वो खेत बचा ले, वो वो मेरी आखिरी निशानी होगी तेरे को। देख, जो मैं कहती हूँ ना, वो वो करता जा। जो मैं कह रही हूँ वो कर। ये खेत ये खेत हमें किसी भी हालत में बचाना है इससे।
अरे यार अब तक नहीं आया। कब से वेट कर रहा हूँ? अभी तो मैंने फ़ोन किया था उसको। तो बार इतनी देर। कब से इधर खड़ा हूँ गंदे से। क्या बोलूँ मैं इसको?
असल में इनका जो खेत था वो बंजर पड़ा हुआ था। इतने सालों से उस पर कोई फ़सल नहीं उगी थी। तो ये लोग उसे बंजर समझ रहे थे। तो इस लड़के ने सोचा क्यों ना मैं इसको बेच दूँ, थोड़े से पैसे मिल जाएँगे। ये वैसे तो मेरा काम का है नहीं।
खुशामदीद खुशामदीद। ये देखिए ये मेरा खेत है। थोड़ा सा बंजर है लेकिन बहुत अच्छा है। आप देख लीजिए।
हम्म ठीक है, देख लिया है मैंने। सही है, मैं इसको खरीद लेता हूँ। वैसे भी मैंने तो फ़सलें तो नहीं उगानी है, घर ही बनाना है। तो बताओ।
जी जी आप बिल्कुल फ़िक्र नहीं करें। ये ये बहुत अच्छा है घर बनाने के लिए। जहाँ तक हम रकम की बात करें तो बस मैं दो लाख ही लूँगा ना ज़्यादा ना कम। इसके लिए दो लाख बिल्कुल ठीक है।
देखो, डेढ़ लाख में डन करो। डेढ़ लाख लेते हो तो मैं ले लेता हूँ ये ज़मीन। डेढ़ लाख में डन हुआ और उन्होंने रात को आने का फैसला किया कि रात को पैसे वैसे दे देंगे। दूसरी तरफ़ अम्मा प्लान के हिसाब से अपनी एक दोस्त के पास पहुँच गई। हम्म, मतलब वो अपनी दोस्त की बेटी के पास पहुँच गई। वो बहुत अच्छी एक्ट्रेस थी।
अरे आंटी, आप आपका यहाँ कैसे आना हुआ? सब ठीक तो है ना? हाँ बेटा, बस थोड़ी सी मदद चाहिए थी। वो क्या है ना, असल में मेरा बेटा उस खेत को बेचने जा रहा है, लेकिन मैं नहीं चाहती कि वो खेत बेचे वो। इसलिए रात को जब वो आएगा ना उसको पैसे देने, तब हम उन दोनों को डराएँगे। तो तुम डराना उन दोनों को, फिर वो लोग वहाँ से भाग जाएँगे। तुम इनको भगा देना वहाँ से, बस इतनी मदद चाहिए। <laughs> ठीक है ठीक है, मैं समझ गई क्या करना है। अब हम रात को ही मिलते हैं, मैं chudail का गेटअप करूँगी।
रात रात हो जाती है और वो उस खेत में पहुँच जाते हैं।
अब आप आंटी जाएँ, अब सब मुझ पे छोड़ दें।
और वो जब वहाँ से जाते हैं तो वो chudail का गेटअप कर लेती है और उनका इंतज़ार करने लग जाती है और वो छुप जाती है। वो दोनों वहाँ आ जाते हैं और अपनी अपनी बातें करने लग जाते हैं। तो उन्हें कुछ आवाज़ें आती हैं। वो जब ऊपर देखते हैं तो वहाँ पे एक chudail होती है, वो डर जाते हैं।
हाँ, अच्छा तुम लोग हो और ये खरीद रहा है ये खेत। ठीक है मैं इसी को ही मारूँगी। भाग जा यहाँ से वरना मैं तेरे को मार डालूँगी। दोनों भाग जाओ यहाँ से, भागो।
हाँ हाँ chudail, मैं भाग रहा हूँ, मुझे नहीं फंसना इसमें, मैं नहीं खरीद रहा।
अरे सुनो, चु-, चु-, chudail, मैं, मैं, मैं भी चली जाऊँगा यहाँ से, मैं, मैं भी चली जाऊँगा।
हाँ, तुम्हें जाना होगा, वरना, वरना तुम्हारा भाई और तुम्हारी माँ की तरह तुम्हारी हालत होगी। हाँ रुको, ये देखो तुम्हारा भाई। हाँ, हाँ, भाग जाओ, भाग जाओ, वरना इसकी तरह तो तुम्हें भी मैं मार डालूँगी। भाग जाओ। हाँ हाँ, मैं यहाँ कभी लौट के नहीं आऊँगा, मैं यहाँ कभी लौट।
आंटी आ जाए, काम हो गया है।
बुढ़िया उसका शुक्र अदा करती है और वो वहाँ से चली जाती है। अब वो दोनों बहुत खुशी-खुशी रहते हैं और यही कहानी खत्म होती है। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो like subscribe ज़रूर करना।